नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent_Investor के स्पेशल वीडियो में। दोस्तों आप सभी को नए वर्ष की अनंत शुभकामनाएं। कैलेंडर की तारीखें बदल रही हैं और अब हमें भी कुछ बदलने की ज़रूरत है। कुछ गलतियां मैं अपनी बताऊंगा, आप लोगों की गलतियों को मैंने अच्छे से पढ़ा। 171 ईमेल्स आए और 100 तक ये आंकड़ा था। 71 लोगों ने डांट फटकार सुन के हमारे पास ईमेल भेजा, तो धन्यवाद आप सभी को जिन लोगों ने भी ईमेल भेजा था। जो मैंने आपसे कहा था कि 2022 से ये काम पहले कर लीजिएगा, तो ये जो 171 लोग हो ना, आप लोगों ने जो ये काम किया है अपनी गलतियां बताने वाला, सबसे पहले तो लोगों को गलतियां अपनी एक्सेप्ट होती नहीं है, ठीक है, पचती ही नहीं है अपनी गलती यार। मतलब हमको खुद पता होगा कि मैं ये गलती कर रहा हूँ, मैं ये गलती कर रहा हूँ, लेकिन हम सब एक्सेप्ट करने वाले लोग नहीं हैं। तो आप 171 लोगों को, जिन लोगों ने भी ईमेल भेजा, मैं आपको एक शुभकामना देना चाहता हूं दोस्त कि जो बंदा अपनी गलती एक्सेप्ट कर लिया, जो ये समझ लिया मेरी गलती कहाँ है, वो उस पर काम करके उसको ठीक कर सकता है। जो इसी घमंड में है कि मैं क्या गलती करता हूँ, फालतू बातें हैं ये सब गलती वलती, वो उसके सुधार के चांसेस बहुत ज़्यादा कम है। इवन मैं ये कह सकता हूँ 99% चांसेस है कि वो सुधर नहीं पाएगा, ठीक है। अब इंटेंशनली आप लोगों ने ईमेल नहीं भेजा तो वो अलग बात है, लेकिन अगर आप गलतियाँ एक्सेप्ट नहीं करते हो तो 99% चांसेस है कि स्टॉक मार्केट में आप फेल हो जाओगे। और एक बिग फेल मैं यहाँ पर लिखना चाहूँगा, क्योंकि मैं अपने आप को मोटिवेटर नहीं समझता, मैं अपने आप को एक डिमोटिवेटर समझता हूँ। और ये मैं क्यों बोलता हूँ कि मैं आपको डिमोटिवेट क्यों करता हूँ, इसलिए दोस्त क्योंकि यहाँ पर जहाँ आप खड़े हो ना, यहाँ पर आपको पॉजिटिविटी ले डूबेगी। आपने एक गाना सुना होगा, जवानी ले डूबी, ठीक है, उसमें हाँ, हीरो या हीरोइन कोई कहता है कि आय हाय जवानी ले डूबी, तो आपको यही पॉजिटिविटी यहाँ पर ले डूबेगी। आप दूसरों का 1000 का प्रॉफिट, 10,000 का प्रॉफिट, 50,000 का प्रॉफिट, 1 लाख, 2 लाख, 5 लाख, 50 लाख, 1 करोड़, 2 करोड़ या इवन 10 करोड़, 100 करोड़ प्रॉफिट देखोगे, और उसके बाद जो आपके अंदर पॉजिटिविटी आएगी, हाइपर पॉजिटिविटी जिसको कहते हैं, वो आपको ले डूबेगी। बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, मैंने बहुत लोगों के साथ कनेक्ट करने की कोशिश की, लोगों के लॉसेस को देखा, समझा, एनालाइज किया, और वहाँ से एक ही बात समझ में आई, सबसे पहले गलती एक्सेप्ट करना सीखो, ठीक है। इस 99% कैटेगरी से आपको दूर रहना है, ठीक है। तो गलती एक्सेप्ट करना सीखो। जो सबसे बड़ा रीजन सामने आया वो है क्विक मनी, जो आपको ले डूबेगी, और वही हाइपर पॉजिटिविटी यहाँ इंपैक्ट कर रही है। बिना हाइपर पॉजिटिविटी के आप क्विक मनी के बारे में कैसे सोच सकते हो? आपको नहीं पता कि दुनिया भर के जितने बिजनेसेस चलते हैं वो एक सी ए जी आर पे फोकस करते हैं, 20%, कुछ का फोकस तो 15% पे होता है, 25, 30, छोटे बिजनेसेस हैं 35 और 40, 50, ये होती है उनकी स्ट्रैटेजी आगे बढ़ने की कि हम हर साल 50% से ग्रो करेंगे, 40, 35, 30, 25, 20।
इसका मतलब क्या है? इसका मतलब आपने कभी समझने की कोशिश की? हर साल हमारी ग्रोथ अगर 50% की है तो एक दिन की ग्रोथ कितनी होगी? मैं 365 से इसको डिवाइड करना चाहता हूँ। हर दिन आप जैसे 50% आपको ग्रो करना है, ठीक है, 365 दिन में ग्रो करना है, तो आपके पास 0.13, फिर से कह रहा हूं, आपको मात्र 0.13% ग्रोथ डेली दिखानी है। ऐसे आपको फोकस रखना है। एक दूसरे एंगल से देखते हैं, मान लेते हैं 200 दिन ट्रेडिंग होती है, फिर से कह रहा हूं, मान लेते हैं 200 दिन ट्रेडिंग होती है, ठीक है, तो 50 अपॉन 200 आपको किस पे फोकस करना है? 0.25% पर डे पर, जो स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग होती है 0.25% पर डे। अब ये आज नहीं हुआ तो कल हम 50, 0.50 फोकस करेंगे, 4 दिन नहीं हुआ तो हम 1% पे फोकस करेंगे, पूरे महीने नहीं हुआ तो हमारी जो थिंकिंग है वो अलग लेवल की हो जाएगी। ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि 50% का रिटर्न अगर आप एक्सपेक्ट करते हो तो आपको डेली का 0.25% चाहिए। डेली नहीं हो पाता ना, कोई बात नहीं, मंथली बेसिस पे 4% समझ में आता है, ये भी नहीं समझ में आता, क्वार्टरली बेसिस पे 15%, 12 से 15% समझ में आता है। क्वार्टरली बेसिस 3 मंथ्स यानी कि 90 डेज, यानी कि अप्रॉक्सीमेटली 65 ट्रेडिंग सेशन, वहाँ पर आपको इस पर फोकस करना है। डेली का नहीं समझ में आता किस पे फोकस कीजिए। और मैंने आपसे कहा कि मैं एक डीमोटिवेटर क्यों अपने आप को कह रहा हूँ, केवल इसीलिए मैंने नदी में, जो हमारे सामने नदी है, वहाँ पर डूबते हुए लोगों को देखा है क्विक मनी के चक्कर में, रेगुलर इनकम के चक्कर में, पॉजिटिविटी के चक्कर में। जो बंदा, जो स्मार्ट ट्रेडर आपको आकर के दिखा रहा है यार, वो अपना फॉर्च्यून बना लेगा, आप बर्बाद हो जाओगे। इसलिए मैंने इस पर फोकस किया, क्योंकि जो मैंने पढ़ा वहाँ पर गलती यहीं से समझ में आई। दूसरी सबसे बड़ी गलती वहाँ से एक सामने आई कि स्टॉक्स हमने जल्दी बेच दिए। तो इसका इलाज मैं खुद ढूंढ रहा हूँ यार, क्योंकि बहुत सारे स्टॉक्स में मैंने 70% प्रॉफिट बुक किया और वो आग की तरह भागे हैं। सबसे आगे टाटा मोटर्स, ठीक है, वेदांत 250 प्रॉफिट बुक किया, आज वो कहाँ खड़ा है आपको पता है। टाटा मोटर्स में क्या कहानी हुई आपको पता है, सेल में क्या कहानी हुई आपको पता है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज क्या कहें, 70% प्रॉफिट बुक करने के बाद वो और तेज़ी से भागा था, ठीक है। CDSL, happiest minds, ये सब कहानियाँ ऐसी हैं जो मैं दोहराना नहीं चाहता, ठीक है। मैंने इस पे आप लोगों से बातें भी की हैं और इन्होंने मुझे लॉस तो नहीं दिया, लेकिन जो है गलत ज़रूर प्रूव कर दिया, ठीक है। तो स्टॉक्स जो है वो हम होल्ड नहीं करते हैं कुछ चीज़ों से बचने के कारण।
तो यहाँ पर वही एक कहावत याद आती है, क्योंकि ये गलती बहुत लोगों की थी। यहाँ पर मैं आपको कुछ समझाना चाहूँगा। मार्केट हमको वो कभी नहीं देगी जो हम चाहते हैं, ठीक है, जो हम चाहते हैं मार्केट हमको कभी नहीं देगी। जो हम डिज़र्व करते हैं, जिसके लिए हम एलिजिबल हैं, ठीक है, मार्केट हमको सिर्फ वो देगी। क्या आप एलिजिबल हो? क्या आप एलिजिबल हो इस 0.25% के लिए? क्या आप 4% मंथली के लिए एलिजिबल हो? क्या आप सालाना 50% के लिए एलिजिबल हो? ये देखो, क्योंकि ये जो मैं बात कर रहा हूँ ना, ये दोस्त बहुत ज़्यादा बड़ी बात मैं कर रहा हूँ। मैं आपको यहाँ पर पॉजिटिविटी नहीं दिखा रहा हूँ कि हर दिन पैसे डबल होते हैं, महीने में डबल होते हैं, क्वार्टरली डबल होते हैं, ये तो मैं आपसे बोल नहीं रहा हूँ। मैं सिर्फ 0.25% को बहुत बड़ी बात बोल रहा हूँ और इस पे मैंने वीडियोस भी बनाई हुई हैं, क्योंकि ये चीज़ें आपको डाइजेस्ट नहीं होती, इसीलिए मैं इस स्पेशल वीडियो में आपको ये बात समझाने आया हूँ। तो मेरी गलती क्या थी, मेरी गलती क्या थी, अब उसको थोड़ा सा समझ लीजिए। सबसे पहले एक स्टॉक है एल एन टी, आपने नाम सुना होगा। मैं अपनी एफ एन ओ वाली गलती यहाँ पर बता रहा हूँ। मैंने इनकी कॉल को शॉर्ट किया था, ठीक है। अब मार्केट से भिड़ने की बात बोल रहा हूँ, मार्केट से भिड़ने की बात बोल रहा हूँ। एल एन टी की कॉल को शॉर्ट किया था, जो लोग फॉलो करते होंगे उनको पता होगा कहाँ पर किया था, मैं बताता रहता हूँ। और उसके बाद मैंने सोचा कि यार होप में, ठीक है, यहाँ पर मैं स्टॉप लॉस इसलिए नहीं लगाया क्योंकि ये मेरी होल्डिंग्स में था, ठीक, बहुत ध्यान से समझिएगा, ये मेरी होल्डिंग्स में था और स्टॉप लॉस केवल इसलिए नहीं लगाया क्योंकि होल्डिंग्स में है, ऊपर जाएगा तो स्टॉक प्रॉफिट देगा, नीचे आएगा तो मैं तो सही हो जाऊंगा। पूरे महीने मैंने होल्ड किया और पूरे महीने एल एन टी पंद्रह परसेंट भागा था। एक बड़ा लॉस मैंने यहाँ पर ऑप्शंस में बुक किया था, एक बड़ा लॉस मैंने बुक किया था। जो होल्डिंग्स थी उसका आधा ही प्रॉफिट दे पाई क्योंकि वोलाटिलिटी बढ़ गई थी, तेज़ी से भाग गया था स्टॉक। अब एक कहानी मुझे यहाँ से ये समझ में आई कि कितनी भी अकड़ दिखा लो बाजार को, कितना भी बड़ा पोर्टफोलियो साइज हो, कितनी ही, कितना ही कन्विक्शन वाला ट्रेड हो, बाजार अगर आपको गलत प्रूफ करने पे आ गई वो कर देगी यार, कर देगी, कर देगी। और ये बात मैं अभी छः महीने के अंदर की बता रहा हूँ, 2021 की अपनी एफ एन ओ की सबसे बड़ी गलती बता रहा हूँ। मतलब एल एन टी में जो मुझे प्रॉफिट हो रहा था होल्डिंग्स में, उसका डबल मैंने लॉस भरा था, केवल इसलिए, केवल इस अकड़ में कि मैं हेज करके बैठा हूँ, अपोजिट डायरेक्शन में बैठा था, क्योंकि मुझे लगा कि एल एन टी अब इसके ऊपर नहीं जाएगा। गया वो और ढंग से गया, अच्छे से गया, थोड़े ही दिन में बड़ा मोमेंटम दिखाया, मुझे गलत प्रूफ किया। मैंने ये सोचा था कि पूरे महीने रहेगा, प्रीमियम खा के बाहर निकल जाऊंगा, स्टॉक तो चलता ही नहीं है। तो एल एन टी ने मुझे अलग एंगल पे गलत प्रूफ किया एफ एन ओ में।
बाकी जिनके पास सेटअप होगा उन्हें पता है, डबल ii-Trader सेटअप, स्विंगर या निफ्ट ट्रेडर, उन सब पे तो यार अभी जैसे कह सकते हैं 2021 जो है ये बेस्ट ईयर था इन तीनों ही सेटअप के लिए। तो एंजॉय किया हम लोगों ने। आने वाले समय में भी हमने स्विंगर सेटअप को एकदम बेहतरीन तरीके से तैयार कर लिया है 2022 के लिए। डबल ii-Trader सेटअप का अपग्रेड, हाँ, निफ्ट ट्रेडर सेटअप में one is to two risk reward, ये सब चीज़ें आनेंगी, आने वाली हैं, ठीक है। तो ये सब आपको मिलेगा। स्टॉक्स जो मुझे लॉस दे रहे हैं परसेंटेज टर्म्स में, एक, अ, स्टॉक है अमराजा बैटरी, जानते होंगे। ये स्टॉक्स मैं, अ, जो होल्ड कर रहा हूँ, जहाँ पर 2021 में मैंने यहाँ पर ट्रांजैक्शन किया और मुझे लॉस दे रहे हैं, अमराजा बैटरी हो गया, I O L C P ये एक स्टॉक है, यहाँ पर परसेंटेज टर्म्स में मैंने आपको बोला था इन्वेस्टमेंट कम रखिएगा, ठीक है। ब्लिस जी वी एस करके स्टॉक है, एक्साइड ऊपर गया था, प्रॉफिट बुकिंग नहीं हो पाई, फिर से नीचे आ गया। तो ये सब कुछ स्टॉक्स हैं जहाँ पर अच्छा नहीं चल रहा है। कुछ स्टॉक्स हैं जिन्होंने, अम, मतलब आज ही खुश किया है, जिसमें से धानुका लॉस दे रहा था ना, अब तक पूरे 2-3 महीने से लॉस दे रहा था, एक ही दिन में 15% 16% भाग गया, ठीक है। शक्ति पंप लॉस दे रहा था 8%, एक ही दिन में 14% भाग गया था, क्लोजिंग भी 6-7% ऊपर दिया है, 6% ऊपर। तो ओवरऑल बाजार की कहानी जो थी मिक्स थी। मेरा लॉस ये था कि होता है ना यार, कभी-कभी वो थोड़ा सा आ ही जाता है, इंसान है यार, मतलब वो थोड़ी सी कमी छूट ही जाती है। मैं पूरी कोशिश करता हूँ बाज़ार के सामने एकदम हम्बल हो जाऊँ। और दोस्त मैं आपको यही सिखाऊंगा, सिर्फ यही सिखाऊंगा, आ, 2021 में अगर आप कुछ सीख कर जाना चाहते हो मुझसे, तो यही एक बात सीख करके जाना कि बाज़ार के सामने एकदम हम्बल रहना, एकदम हम्बल। मतलब ये समझ लीजिए ना, ये आपके माता-पिता हैं, और अगर माता-पिता के सामने सर नहीं झुकता तो कहाँ झुकेगा, समझ लेना क्यों मैं ये बात बोल रहा हूँ। बाज़ार के सामने हम्बल होने का मतलब क्या है कि बाज़ार अगर बोल दी यार तुम गलत हो, तो बोल देना कोई बात नहीं, मैं गलत हूँ, मैं निकल जाता हूँ यहाँ से, कोई बात नहीं, मैं गलत हो गया। और जब बाज़ार आपको बोले हाँ बेटा ये काम करके दिखाओ अच्छा है, तो आप बोलोगे वाह ज़्यादा प्रॉफिट चाहिए, उसके लिए जाओ। ये बात मैंने क्यों कही, जब तक आप हम्बलनेस नहीं दिखाओगे, मैंने कहा ना कि मैं एक इंसान हूँ, मेरे पास वो एटीट्यूड आ ही गया एल एन टी में। 2021 में मैंने पूरी कोशिश की, एकदम ठंडे से रहने की कोशिश की, पूरा मेडिटेशन लगाया, कुछ भी किताब, स्पिरिचुअल बुक्स पढ़ी, स्पिरिचुअल गुरुज को सुना, सब कुछ सुना। ये हम्बलनेस चाहिए थी मुझे, क्योंकि मार्केट को सुप्रीम मानना ही था। और मैंने आपको इसीलिए इस हफ्ते के आखिरी में जिन लोगों ने भी ट्रस्ट किया, ठीक है, ट्रस्ट किया, भरोसा किया, जिनको ये पता था कि सर जो स्टॉक्स देते हैं वहाँ पर ढंग से मतलब मोमेंटम आ सकता है, और जिनको ये पता था कि स्विंग ट्रेडिंग परफॉर्मेंस कितनी बढ़िया रही है, वो आराम से ट्रेड्स लिए होंगे। और आखिरी हफ्ते में हमने बहुत बड़ा प्रॉफिट बनाया है। इवन ये बेस्ट वीक था मेरा 2021 का, 2021 का बेस्ट वीक था ये वाला हफ्ता, क्योंकि यहाँ पर मैंने अच्छे से ट्रेड लिया, हैवी क्वांटिटी के साथ ट्रेड लिया। अब यहाँ पर हम्बलनेस की बात हो रही थी तो इसीलिए मैंने कहा ना, बाज़ार इतनी कमाल की है कि वो आपको ऐसे समय पे बेस्ट देकर जाएगी जब आप चाहते हो उससे, लेकिन तब जब आप उसके सामने हम्बल रहोगे। जब बाज़ार बोलेगी कि आपने 500 पे कोई स्टॉक खरीदा, चार सौ पंचानवे अगर बाज़ार उसको भेज दी, तो आपको ये फील आना चाहिए ना यार कि मैं 500 पे क्यों खरीदा, अगर वो चार सौ पंचानवे आया इसका मतलब मैं यहाँ सही नहीं हूँ और बाज़ार आपको बोल रही है आप गलत हो। हाथ जोड़ो, एग्जिट करो, स्टॉप लॉस लगाओ, एग्जिट करो। ये हो गई बात ट्रेडिंग की। इन्वेस्टिंग ऐसे होती ही नहीं है। इन्वेस्टिंग में हम वैल्यू ढूंढते हैं, ग्रोथ ढूंढते हैं। अगर आप कहीं ग्रोथ ढूंढ रहे हो ना, तो आप ये नहीं देखोगे कि मैं उसको पकड़ा कहाँ हूँ स्टॉक को। एक एग्जांपल मैं आपको देता हूँ। मान लेते हैं ये आपका डेस्टिनेशन है और यहाँ से आप शुरुआत कर रहे हो, बस पे आप बैठोगे, अपने डेस्टिनेशन पे पहुँचोगे। तो ध्यान दीजिएगा, मान लेते हैं कि ये एक एक्स शहर है, ये एक वाई शहर है, ठीक है। जो बंदा यहाँ से बैठेगा उसका भी किराया सौ रुपये ही होगा, जो यहाँ से बैठेगा यहाँ यहाँ यहाँ, सबका किराया सौ सौ रुपये ही होता है, किसी का किराया चेंज नहीं हो जाता है, जबकि ये दूरी कम तय करेगा, ठीक है। सबको रिजल्ट सेम मिला, लेकिन जो सबकी कॉस्ट लगी थी, सॉरी, जो सबको पहुंचाने में कॉस्ट लगी थी अलग अलग लगी थी, क्योंकि हो सकता है यहाँ से यहाँ तक की दूरी दस किलोमीटर हो और ये दूरी हो सकता है पाँच सौ किलोमीटर हो। आई होप आप समझ गए होंगे। तो अगर आपको पाँच सौ किलोमीटर का सफ़र करना है, ये मत देखो इन्वेस्टिंग में कि मैं चार सौ इक्यानवे पे खरीद रहा हूँ या चार सौ बानवे पे खरीद रहा हूँ। समझ रहे हैं ना मैं क्या कहना चाहता हूँ? अगर नहीं समझा पाया तो एक एंगल से ऐसे समझो कि अगर हमको जाना है 500 किलोमीटर, हम ये थोड़ी देखेंगे कि हम शुरुआती 10 किलोमीटर किस तरीके से चल रहे हैं। हमको 490 पे फोकस करना है। इवन हमारा इस पे भरोसा होना चाहिए कि हमको सफ़र 500 किलोमीटर का करना है, हमको सफ़र 10 सालों का करना है। आईटीसी के बारे में बहुत सारे लोग अजीब अजीब सी अनाप शनाप बातें करते हैं। मैं आपको बताऊं, ये स्टॉक इतना भयंकर है। भयंकर मैंने केवल इसलिए कहा क्योंकि यहाँ पर अभी आपको करंट मार्केट प्राइस के हिसाब से आप 200 पे स्टॉक खरीदोगे, 200 पे स्टॉक खरीदोगे तो आपको ये पाँच रुपये का डिविडेंड देता है। लेकिन आपको बताऊं, जो अगर ढंग से पहले 10 साल पहले, 15-20 साल पहले स्टॉक खरीदा है, उसकी रियल कॉस्टिंग पता है कितनी आती है? बीस रुपये की, बाईस रुपये की, पच्चीस रुपये की। अब 25 में से अगर आप 5 निकालोगे, इंटू फाइव टाइम्स है। अब अगर आप परसेंटेज टर्म्स में देखोगे 20-25% का, तो ये आपको डिविडेंड दे रहा है। कंपाउंडेड एनुअल ग्रोथ, फिर से कह रहा हूँ, स्प्लिट के बाद, बोनसेस के बाद, डिविडेंड्स के बाद आईटीसी आज आपको 20-25% का डिविडेंड दे रहा है। जब आप इसको 15 से 20 साल दिए हो, तो क्या आपके पास आज ऐसे स्टॉक्स नहीं आ सकते आपकी झोली में? हाँ, अभी नहीं, स्मार्ट एसआईपी से ही। तो उसको अभी खरीदने वाले खूब कहेंगे कि ये चलता नहीं, चलता नहीं, लेकिन जिनको ये डिविडेंड दे रहा है साल भर में पाँच रुपये का, बीस रुपये उनकी एक्चुअल कॉस्ट है, तो आप खुद समझ सकते हो कि what percentage they are getting, मतलब ड्रीम परसेंटेज। जितना निफ्टी साल भर का रिटर्न नहीं देगी उतना आईटीसी केवल डिविडेंड से देता है।
समझा कीजिए, इन्वेस्टिंग एक अलग लेवल की चीज़ है। You have to trust. आप जिस बिजनेस में पैसा लगा रहे हो उस पर आपका भरोसा होना चाहिए। बस प्राइस बहुत बड़ी वैल्यू नहीं प्ले करेगा। हाँ, वैल्यू ढूंढना आपका काम है। ग्रोथ से कुछ लोगों को वैल्यू दिखाई दे जाती है, जैसे कि आप टाइटन अगर खरीद रहे हो ढाई हज़ार में, तो आपको खुद पता है कि यही टाइटन हमको ढाई हज़ार में वैल्यू दे रहा है। भले दो साल आगे की बात आप सोच रहे हो, पाँच साल आगे की बात सोच रहे हो, हैप्पीएस्ट माइंड्स हो गया, बीएसई हो गया, या कई सारे स्टॉक्स हैं, आप वैल्यू ढूंढते हो ना। हर चीज़ प्राइस टू अर्निंग रेशियो से ही नहीं कैलकुलेट हो जाती, कई सारे पैरामीटर्स हैं। कोशिश करूंगा इस पर भी डिस्कशन होगा, ठीक है। तो वापस आते हैं हम, हम्बलनेस हमको मार्केट में किस एंगल से दिखानी है, हर एक एंगल से। स्टॉक खरीद लिया, अगर इन्वेस्टिंग के लिए खरीदा है तो आईटीसी का एग्जाम्पल मेरे याद रखना। मतलब शेर, शेर का भी मजाक उड़ाया जाता है, ये बंदा शेर है। इस एंगल से आप सोचना कि आज से पंद्रह साल बाद कौन से स्टॉक्स आपकी झोली में होंगे जो आज की कॉस्टिंग के हिसाब से उस वक्त आपको स्प्लिट दे करके, बोनसेस दे करके, डिविडेंड दे करके उनकी रियल कॉस्टिंग आपके लिए दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, पचास रुपये आएगी। मैं इन बड़े बड़े स्टॉक्स की बात कर रहा हूँ जिनका प्राइस अभी हज़ार है, पंद्रह सौ है, उनकी रियल कॉस्टिंग आपके लिए पंद्रह साल बाद पचास रुपये, बीस रुपये की होगी और उस वक्त वो आपको डिविडेंड दे रहे होंगे पंद्रह रुपये, बीस रुपये का, यानी कि अस्सी अस्सी परसेंट डिविडेंड आपको दे रहे होंगे। हैं ऐसे स्टॉक्स अभी। इफ़ यू आर इन्वेस्टिंग, भरोसा करो और आगे बढ़ो। हम्बलनेस होनी चाहिए आपके पास, ग्रो करोगे। मैंने अपनी गलती बताई, आप लोगों की भी गलती को थोड़ा सा निचोड़ने का प्रयास किया। जो भी होगा बेस्ट पॉसिबल करते रहेंगे आप सभी के लिए। आप सभी को अनंत शुभकामनाएं। 2022 आ चुका है, स्वागत कीजिए 2022 का। 2021 ने अगर आपको लॉसेस भी दिए हैं, स्टे हम्बल, कुछ तो सीखने को मिला है, वो जो सीख है ना वो आगे काम आएगी। इनकम टैक्स इसीलिए फाइल करने को बोला था कि आपको लॉसेस आगे कवर अप करने का मौका मिलेगा। अभी जो लॉसेस हुए हैं इनको आप आगे प्रॉफिट से माइनस करके तब उस पर टैक्सेस आपको पे करने होंगे। इसीलिए मैंने बोला था 2022 से पहले ये काम कर लेना, ठीक है। लंबी वीडियो हो गई और मेरा मकसद भी था कि यहाँ पर कुछ पर्सनल बातें की जाएं, तो माफ़ी तो नहीं, लेकिन फिर से जाते जाते एक नटसेल में ज्ञान देकर जाएंगे। नटसेल का मतलब पता है ना आप लोगों को, ठीक है, पता ही होगा, छोटे में संक्षेप में बताना चाहेंगे। क्विक मनी एक डिज़ास्टर है, ठीक है। डिमोटिवेट मैं करना नहीं चाहता, लेकिन ये समझ लीजिए कि मैं डिमोटिवेटर हूँ आपके लिए। मैं आपको उस हाइपर पॉजिटिविटी से बचाना चाहता हूँ जो आपको बर्बाद कर देगा, क्योंकि क्विक मनी के पीछे इंसान तभी भागेगा जब उसके पास कोई हाइपर पॉजिटिविटी आ गई है। जब कोई आपको आग लगा देगा ना पीछे से, हाँ हाँ मैं कर सकता हूँ, मैं आग लगा दूंगा, झंडे गाड़ दूंगा, तो उस एंगल से आप मुझे डिमोटिवेटर समझ लीजिएगा। आखिरी और जो सबसे ज़रूरी बात है, हम्बल रहिए। हम्बल अलग सेंस में, हम्बल स्टॉप लॉस लेकर के आप दिखा सकते हो हम्बलनेस। पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट आपका स्टॉक नीचे है, पंद्रह महीने तीस महीने आपका स्टॉक नहीं चल रहा है, इन दोनों ही एंगल्स में आपको हम्बलनेस दिखानी पड़ेगी, क्योंकि बाज़ार है वो आपके स्टॉक को तीस परसेंट तोड़ सकती है इन्वेस्टिंग में, आपको कोई तकलीफ़ नहीं होनी चाहिए। वो आप ही के स्टॉक को तीस महीने एक ही रेट पर, साठ महीने एक ही रेट पर रोक कर रख सकती है। हम्बलनेस दिखाइए कि कोई बात नहीं, आपने रखा है, कुछ अच्छा करोगे। हाँ, ये जिम्मेदारी आपकी है कि आप जिस बंदे पे दांव लगाए हो, जिस बिजनेस पे दांव लगाए हो, वो आपको समझ में आता है, आपको वहाँ पर ग्रोथ दिखाई दे रही है। हाँ, चार्ट में ग्रोथ आएगी ही, चार्ट आगे बढ़ेंगे ही, समय लगता है। और आईटीसी का जो मैंने एग्जांपल दिया उसको ज़रूर याद रखना। अगर पोर्टफोलियो बना रहे हो, अगर आपकी एज बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस, पैंतालीस, पचास साल है, तो अभी आपके पास मोर देन टेन ईयर्स हैं फंड्स को कंपाउंड होते हुए देखने वाले, मिनिमम दस साल। जिनकी एज बीस, पच्चीस, तीस है उनके लिए तो मतलब इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि वो सोच भी नहीं सकते अपने आ, सामने वेल्थ बनते हुए देखना। और अगर आपका स्टॉक सिलेक्शन कंप्लीट रहा, बेहतरीन रहा, आग लगाओगे आप इन्वेस्टिंग में भी, ट्रेडिंग में आग हम्बलनेस से ही लगेगी। इसको भी मैंने सिखाया है। ये सब गुरु मंत्र याद रखना, नोट कर लेना एक कॉपी में कहीं पर जो मैंने बातें बताई, कोई दोस्त आपको बाहर नहीं कर पाएगा, याद रखना। और क्योंकि मैंने कहा कि ये हम्बलनेस समय समय पे आपको चेकआउट करते रहना होगा, देखते रहना होगा, क्योंकि एल एन टी में मैंने खोया कुछ तो वहाँ से मैंने सीखा, क्योंकि एल एन टी में मैंने ये रिस्क क्यों लिया था, क्योंकि मुझे लगा कि मैं सही हो रहा हूँ और बाज़ार ऐसे ही आपको बोलती है, एक बार सही हो गए, दो बार लगता है यार बाज़ार बेवकूफ़ है, और फिर एक ही बार में वो सारी सारी अकड़ ठिकाने लगाती है। कितना भी बड़ा फंड साइज हो, पोर्टफोलियो साइज हो, तोड़ कर रख देगी। तो इन्हीं बातों के साथ मैं आपसे विदा ले रहा हूँ। अनंत शुभकामनाएं, एंजॉय कीजिएगा प्रोसेस। एक सवाल पूछा है कि 2021 में आपके साथ क्या-क्या हुआ, तो ज़रा बता दीजिएगा, लॉस प्रॉफिट जो भी। बाकी चैनल में कुछ अपडेट्स होंगे वो आपको धीरे-धीरे पता चल जाएंगे। हाँ, एक और चीज़, अगर आप में से बहुत सारे लोग सवाल पूछे हैं कि पोर्टफोलियो कब मिलेगा, तो ये जो नया साल है इसी अवसर पे मिलेगा, लेकिन थोड़ा सा हम समय लेंगे कि अभी बाज़ार जिस हिसाब से भागी है, अभी उन स्टॉक्स को देने का समय नहीं आया है। हम सब बैक टेस्टिंग कर रहे हैं, देख रहे हैं चीज़ें कैसे हमारे फेवर में जाएंगी। मोस्ट प्रोबेबली आपको 10 तारीख के बाद ही स्टॉक्स की लिस्ट मिलेगी, या हो सकता है 26 जनवरी को ही हम आपको प्रोवाइड करें, जैसा कि पिछली बार किया गया था। ठीक है, तो अभी जल्दबाजी में मत रहिएगा। कुछ लोग बोल रहे हैं कि नए साल पे कुछ ऑफ़र वगैरह दे दीजिए। ऑफ़र दूसरे एंगल से समझ लो यार, मैं आपको एक बात बताता हूँ, मात्र 22 ट्रेडिंग सेशन सेटअप ले लीजिए, कोई भी, कोई भी setup, swinger, Nifty trader, double ii-Trader, मात्र 22 सेशन अगर आपने जो सेटअप का चार्ज है उससे ज़्यादा प्रॉफिट नहीं कमा लिया तो आपको फुल रिफंड किया जाएगा, फुल रिफंड, ठीक है। इस पे मैंने काफ़ी बात की हुई है, अगर आप लोग कहोगे डिटेल में भी बता देंगे, लेकिन अभी अभी के लिए बस इतना समझ लेना, ऑफ़र ही समझो इसको, क्योंकि इससे बेहतरीन और क्या ऑफ़र होगा, और मुझे नहीं लगता कि और कोई ये चीज़ ऑफ़र कर रहा होगा। मात्र 22 सेशन में अगर आप अपना पैसा नहीं रिकवर करते हो, कंप्लीट रिफंड हम आपको देंगे। बाकी मैंने तो आपको खुद ही सेटअप बनाना सिखाया है, व्हाट इज़ ट्रेडिंग सेटअप, जाकर देखो, खुद बना लो यार, सिखाया हूँ और आसानी से आप बना भी सकते हो। तो शुभकामनाएं जिन्होंने भरोसा किया, जो वीडियो डिसलाइक करते हैं दो चार लोग, उनको भी भगवान बुद्धि दें, आगे बढ़ें आप भी। और अगर आते हो वीडियो डिसलाइक करते हो किसी जेन्युइन कारण के लिए, तो कमेंट करके बता दिया करो, हम सुधार करने की पूरी कोशिश करेंगे। अभी के लिए इतना ही दोस्त, जल्दी मिलेंगे। आभार आपका, नमस्कार।